जय जैन बंधुओं, मैं रवि जैन गुरुजी। आज शनिवार और श्री कुंथुनाथ भगवान का गर्भ कल्याणक। हम सबको चाहिए ओम ह्रीं श्री कुंथुनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला अवश्य फेरें। और अब बात करते हैं आज के राशिफल की। मेष राशि वाले बाधाओं के बावजूद आय बढ़ेगी, लेकिन आलस्य से बचना जरूरी। क्या करें? कबूतरों को दाना डालें यथासंभव। वृषभ राशि वाले आपसी प्रेम की कमी रहेगी, लेकिन फिर भी विचार के बाद ही कार्य करें। क्या करें? सुबह में श्री पद्म प्रभु चालीसा दो बार पढ़ें। मिथुन राशि वाले अपनी भावनाओं को दबाएं, आज निर्णय लेने से भी बचें। क्या करें? तले हुए भोजन का आज परहेज करें। कर्क राशि वाले आज शरीर को आराम दें, तनाव को बिल्कुल भी हावी ना होने दें। क्या करें? शाम को श्री चंद्रप्रभु चालीसा दो बार पढ़ें। सिंह राशि वाले अपनी सोच को सकारात्मक रखें, बहकाए में बिल्कुल ना आए। क्या करें? नमो आर्याणम की दो माला फेरें। कन्या राशि वाले शत्रुओं से सावधान रहें, व्यापार में भी गंभीर रहना जरूरी। क्या करें? भगवान श्री अरहनाथ जी का चालीसा दो बार पढ़ें। तुला राशि वाले सावधानी पूर्वक कार्य करें, सामाजिक हस्तक्षेप से आज बचना जरूरी। क्या करें? नमोकार महामंत्र को नौ बार उल्टा पढ़ें। वृश्चिक राशि वाले मतभेद पैदा ना होने दें, व्यापार में शांति रखें। क्या करें? श्री पुष्पदंत जी का चालीसा तीन बार पढ़ें। धनु राशि वाले स्वास्थ्य पर ध्यान दें, बच्चों के साथ आज बच्चे बने। क्या करें? एक नारियल श्रीफल वेदी पर चढ़ाएं। मकर राशि वाले मानसिक तनाव ना लें, अपने रहस्य गुप्त रखें। क्या करें? मन को परेशान ना होने दें। कुंभ राशि वाले व्यवसाय में लाभ के चांस, नौकरी में समस्या आ सकती है। क्या करें? इक्कीस बार नमोकार महामंत्र का उच्चारण अवश्य करें।
मीन राशि वाले हर किसी पर विश्वास ना करें, दुश्मनों से दूरी बनाकर चलें। श्री भक्तांबर स्तोत्र का 18 नंबर का काव्य 18 बार पढ़ें। राशिफल के पश्चात बंधुओं, अब बात करते हैं आज की सलाह की। देखिए, आपको आँख, नाक, कान और गले की अगर समस्या है तो श्री भक्तांबर स्तोत्र का 5 नंबर का काव्य 14 बार पढ़ें सुबह और शाम। मुझे ऐसा लगता है कि अगर हम श्रद्धा भक्ति भाव के साथ भक्तांबर स्तोत्र का 5 नंबर का काव्य 14 बार पढ़ते हैं तो हमें इन सभी समस्याओं से आराम मिलता है, निजात मिलता है। और बंधुओं, अब बात करते हैं आज की मेल की। ये मेल हमें भेजी है शशांक गोदा जी ने उदयपुर से। लिखते हैं, गुरुजी जय जिनेंद्र, बिटिया की उम्र 19 वर्ष है, उसका एडमिशन भारत के एक अच्छे कॉलेज में हो गया है, मगर उसका मन नहीं लग रहा है, क्या करें? उसका मन पढ़ाई में पहले काफ़ी था, लेकिन जब से एडमिशन हुआ है तब से उसका पढ़ाई में मन नहीं लग रहा है, हमें क्या करना चाहिए? देखिए शशांक जी, आपने जो बिटिया की कुंडली भेजी है, मैं आपको बता दूं, बिटिया की कुंडली में राहु की महादशा तो पहले ही चल रही थी, अब राहु के साथ शनि की अंतर्दशा आ गई है। और राहु के साथ जब शनि की अंतर्दशा आती है तो ये टीनेजर बच्चे को डिस्टर्ब करने का काम बहुत ज़्यादा करती है। आप बिटिया से दो काम कराएं और अगर बिटिया ना करे तो आप स्वयं करें। एक तो ओम ह्रीं श्री नेमिनाथ श्री मुनि सुव्रतनाथ जिनेन्द्राय नमः की एक माला फेरें और दूसरा नेमिनाथ भगवान का चालीसा। ये दोनों काम बिटिया से कहें। अगर वो ऐसा करेगी तो मुझे ऐसा लगता है कि उसका मन पढ़ाई में लगने लगेगा। बंधुओं, इसी के साथ आपकी भी कोई समस्या है तो आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारी मेल आईडी लगातार फ्लैश हो रही है। आपका दिन शुभ और मंगलमय हो, इसी भावना के साथ सभी को जय जिनेंद्र।